Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं doctor Akhilesh Upadhyay, doctor Baba Saheb Ambedkar open university के चैतन्य स्टूडियो से आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। विद्यार्थी मित्रों, आज हम पेपर नंबर सिक्स में, यूनिट नंबर फोर में digital legacy media versus digital journalism के बारे में चर्चा करेंगे कि Legacy मीडिया हम किसे कहते हैं और Digital Journalism जो प्रारूप अभी आया हुआ है किस तरीके से उसमें क्या चेंजेज है, Legacy मीडिया किसे आप समझते हैं। एक व्यवहारिक तौर पर मैं आपसे बातचीत अगर करूं और ये बताऊं कि जो Legacy मीडिया है, जो परंपरागत तरीके से जो मीडिया हमारी चलती आ रही थी, जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते थे, साप्ताहिक न्यूज़पेपर पढ़ते थे, मंथली पढ़ते थे, या फिर वार्षिक आती थी, छः महीने पे जो आती थी, उसे हम एक तरीके से लीगेसी, जो एक परंपरा से ऐसे ऐसे ट्रांसफॉर्म होते हुए धीरे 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 आगे बढ़ी, स्टेप बाय स्टेप कह लीजिए उसे, या कह लीजिए कि कदम से कदम आगे बढ़ी हो। उसमें कुछ अमूलचाल परिवर्तन आए, कुछ उसमें परिवर्तन है, कुछ भाषा की शुद्धियों को दूर किया गया। उसके अलावा कुछ इस पर भी बातचीत की गई कि नहीं इसमें ये नहीं होना चाहिए, तो इसमें कुछ और परिवर्तन किए गए। लेकिन Legacy मीडिया के बाद धीरे धीरे जब 1940 से 1950 और 60 के दशक में जब फर्स्ट वर्ल्ड वार में, सेकेंड वर्ल्ड वार में जब ख़ास तौर से रेडियो फ्रिक्वेंसी आई, रेडियो का जब आविष्कार हुआ, रेडियो फ्रिक्वेंसी पर जब बातचीत हुई, तो एक तरीके से पूरा ग्लोब ही एक तरीके से बदलना धीरे धीरे चालू हो गया। उसके बनस्पत अगर आप देखें तो 1960 के बाद जब जैसे ही टीवी आई, टेलीविज़न आई, उसमें भी बहुत तेज़ी से परिवर्तन आया और एक जो हमारी Legacy मीडिया होती थी उसमें परिवर्तन देखने को आया। लोग आकर्षित होकर के एक तरीके से उसके तरफ खींचते हुए ऐसे रेडियो की तरफ सुनना चालू किए लोग। उसके अलावा रेडियो के अलावा जो है टीवी की तरफ लोग भागना शुरू किए। नब्बे के बाद भी टीवी का क्रेज भारत में खूब रहा, क्योंकि भारत में टीवी का जो आया प्रचलन करीब नब्बे और अस्सी के बाद कह लीजिए, नब्बे के दौर में टीवी करीब करीब गांव तक, हर गांव तक, चूँकि भारत गांव का देश कहा जाता है और भारत की जो दुनिया है, जो संस्कृति है, जो व्यवस्था है, ऐसे मान के चलते हैं कि गांव में बसती है। तो एक कह लीजिए कि गांव तक जब पहुंची, सुदूर तक पहुंची, तो एक उसमें बहुत एक लिमिटेड, एक बहुत छोटे तरीके से चीज़ों को ब्रॉडकास्ट करके दिखाया जाता तो ये क्या चैनल हुआ करते थे दूरदर्शन भारत के संदर्भ में अगर मैं बात करूँ तो जो कर रहा हूँ आपसे। उसके बाद दो चैनल हुए, फिर तीन चैनल हुए तो लोग क्या होता था कि जो चीज़ें आती उसको बेसब्री से मतलब खूब तन मन से याद करके किस डेट को, इस तिथि को ये चीज़ें आएँगी। उसके बाद हुआ यूँ कि 2000 के बाद धीरे धीरे फ़ोन का युग हाथों में आ गया और इंटरनेट की भारत में भी धीरे धीरे होना शुरू हो गई। तो इंटरनेट के आने के बाद जो चीज़ें आप एक तरीके से परंपरागत तरीके से सुन रहे थे, जो न्यूज़ आप इसमें आप देख पा रहे थे, वह कहीं ना कहीं बदलना शुरू हो गया। वह आपके कंप्यूटर पे भी वो चीज़ें आने लगी। कुछ भी होता तो उसका तुरंत क्विक रिस्पांस आना शुरू हो गया। मतलब जो भी आप कर रहे हैं उसका तुरंत जो है होना हो गया। तो इस संदर्भ में हम चर्चा आपसे करेंगे और समझेंगे इसकी आमूलचल जो परिवर्तन हुए और क्या इसमें संभावना है इसको भी, या फिर क्या बेसिक बदलाव हुए और क्या आगे संभावना है, दोनों में ख़ास तौर से उसको हम देखेंगे। तो आइए चलते हैं। जो इसका उद्देश्य है, जैसे कि यहाँ पे मैंने यहाँ नोटिफाई किया हुआ है कि understand the circumstances in which legacy media emerge, कहाँ पे इसकी चांसेस है, कहाँ से इसका उद्भव हुआ। And next analyse the important of TV news on print media and the reason for its decline. इस प्रिंट मीडिया और इसके डिक्लाइन में जो इमरजेंस है, इसके प्रभाव हैं, ये किस तरीके से इसमें कहाँ इसका हरास होना शुरू हुआ। और understand the low digital media and the redefined journalism. अब डिजिटल मीडिया के जो है उसको भी बारीकियों को भी किस तरीके से हम देखना है और पत्रकारिता में कि क्या बदलाव हो रहा है। और learn the challenges digital platform the pose to legacy media products, किस तरीके से एक दूसरे के एक प्रतिस्पर्धात्मक तौर से हो रही हैं चीज़ें और क्या बदलाव हो रहा है, इस पे भी हम करेंगे। क्या पाएंगे, एक बड़ा महत्वपूर्ण चीज़ हो जाती है कि आप तो ठीक है कि चीज़ों को समझेंगे, प्रतिस्पर्धा को समझेंगे, उद्भव को उसके समझेंगे, उसके हरास को समझेंगे कि कहाँ से वो हरास हुआ, लेकिन आप यह कैसे समझेंगे कि इसमें क्या आप पाएंगे क्या, यह एक महत्वपूर्ण मुद्दा हो जाता है। तो differentiate between the legacy media and digital journalism, आप बखूबी अंतर कर पाएंगे कि दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। दूसरा, understand the funding patterns legacy and digital, किस तरीके से उसमें इन्वेस्टमेंट होता है दोनों दोनों चीज़ों में। और तीसरा, learn the importance of technology in modern journalism, technology का, तकनीकी का कितना इसमें महत्व दोनों के तरफ से है, इस चीज़ को भी समझेंगे। और डेटा जर्नलिज्म क्या है, डेटा जर्नलिज्म को भी हम समझेंगे, ठीक है। तो परिचय के रूप में आप ये समझिए कि legacy media comprise of print, television and low leisure extent radio perform. एक लीगेसी मीडिया जो हमारा प्रिंट के एक माध्यम जो हुआ करता था, टेलीविज़न, फिर उसके बाद लेजर एक्सटेंट हुआ, फिर radio platforms. It has a long history starting the many in the छोटे the forms of the 15th century when the invention of the printing press made it possible to create print media. आप, आप ये समझिए कि जो प्रिंट मीडिया का जो पेपर है उसमें आपने बखूबी समझा कि प्रिंट मीडिया का एक जो दौर हुआ जब फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में जब आया तो लोग कितने उतावले होकर के चीज़ों को और इकट्ठा होकर के चर्चा करके पढ़ते थे। क्या दौर हुआ करता था। उतनी तेज़ी तो और उतना अभी नहीं, जैसे अगर मैं कहूँ अपने विवेक से, वह जो उनका जो जुनून था, जो उनका एक लगाव था पढ़ने का, जो चाव था, वह आज नहीं है। आज हम ऐसे चीज़ों को देखते हैं और आगे बढ़ते चले जाते हैं हाथ से, या फिर ऐसे स्वाइप करते चले जाते हैं। तो हमारा जो इंटरेस्ट है या जो हमारा लगाव है पहले की अपेक्षा कम हुआ है। और जो एक तो बोलते हैं ना कि इसका एक लिगेसी, लिगेसी मतलब कि जो परंपरागत तरीके से चलती आ रही है, तो वह कहीं ना कहीं आज भी देखिए, जो कि प्रिंट की अगर हम बात करें तो जो सुकून, जो शांति आपको पढ़ने में प्रिंट को मिलेगी चीज़ें, और जो आपके दिमाग में, जहन में आपके जाएगा, वो मुझे नहीं लगता कि आप डिजिटली उस तरीके से चीज़ें आप ऑब्जर्व कर पाते हैं, या माइंड आपका जो दिमाग है उस तरीके से ऑब्जर्व कर पाता है। दूसरा, अगर हम देखें इसके मल्टीपल जो रूप किस तरीके से थे, उसमें क्या क्या था, newspapers, magazine, periodical essays, wall magazines and circular, जो मैंने आपसे बातचीत की, इतने इसके प्रारूप एक लीगेसी मीडिया के थे या अभी भी कुछ वर्तमान में जो बचे हुए हैं जो अभी भी चल रहे हैं। The 20th century, the radio waves were the successfully harnessed to carry audio broadcast. 20th century में जैसे रेडियो आया तो कुछ इसका हरासमेंट हुआ, which added another exciting dimension to legacy media, right? Soon television broadcast followed the completed tried the legacy media. After all, the it's came in the television also the harass the in the legacy media it uh, uh, such, such as the newspapers, magazine, etc. Right. Again, the media started dominated by these three forms for the much the 20th century in the forcefully to uh, audience of the three uh, divided in three segment like the first of audience like in the some of peoples are watching newspaper some are pe- peoples uh, was watching like uh, radio ठीक है उसको देखते थे उसको सम, समझते थे रेडियो को सुनते थे हाँ some some peoples are listening some peoples listening to radio some peoples was continuous watching like uh, television and some some are they interested in the newspapers. ठीक है ये बेसिकली इसमें इतना जो है अंतर हुआ करता था लेकिन जो डोमिनेंट था it is it was the dominant of three pillars first is the newspaper second is the radio wave and third is the television अगर हम रेडियो की बात करें तो 2004-5 तक रेडियो या कह लीजिए कि फाइव टू एट तक रेडियो अभी मार्केट में हुआ करता था। और रेडियो की जो फ्रीक्वेंसी थी, लोग उसमें एफएम और सारी चीज़ों को लगा कर कंटिन्यूस उस पर सुनते रहते थे। लेकिन कंटिन्यूसली धीरे धीरे वह जो लोप होता चला गया। तो long coexist without any them of decisively threatening the ex to other two till digital and the unleashed towards and end of the century. जो उसका दौर था, जो सदी की जो बात मैं कह रहा हूँ, तीन का एक तरीके से प्रभुत्व था और तीनों का ही एक अपना अधिकार था मार्केट में और लोग उसे देखते थे। Legacy media also the refer to the traditionals और ओल्ड मीडिया। जैसा कि आप यहाँ पे मैंने कुछ इमेजेस लगाए हैं जो कोलिजन में, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि क्या है जो मैं बात कर रहा हूँ। And encompasses television, radio and print media. इन तीनों को अगर मैं जोड़ दूँ, पहला कि रेडियो, प्रिंट और टेलीविज़न, इन तीनों फॉर्म्स को अगर हम जोड़ दें तो ये जाकर के एक Legacy मीडिया के अंतर्गत हम करते हैं। Like newspapers and magazine collectively they are the term legacy media after digital media started winning the readers attention, hence the older forms acquired a comparative descriptions, right? एक एक परंपरागत तरीका जो कि लोग उसे देख पा रहे थे और समझते थे इस तरीके की चीज़ों को। And the though it has been the losing viewership to digital media and its fall not as steep as some observers as the anticipated. जैसे डिजिटल मीडिया के दौर आया जैसे ही उसमें कुछ न कुछ तब जा कर के इसमें ह्रास हुआ और धीरे धीरे कुछ डाउन हुआ। ठीक है, इसमें ये चीज़ें बदलाव हुई। And on another hand, news websites, apps, news aggregators and the social media sites comprise the digital media. Every day more users are the accessing the internet than uh, ever before. According to Statistica.com, 59% of the global population was active in the internet in April 2020. This is the 3 years older data. And 59% of the global population, it means the 100, it may be 59, it till now near about the 70% people are accessing the internet because of the day of the internet, right. And another way, it is the huge uh, growing after the COVID. Like in the uh, during the COVID, uh, many people are the accessing the internet because of the huge people's not involving, not uh, choosing or not interested in the internet. But uh, during the COVID, all peoples are uh, uh, all peoples are living home. So that's why nobody can out of the home. So that's why he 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 was continuous watching televisions or uh, cell phone or through uh, or, or, or engaging any other activities through the internet. So that's why he more access, uh, accessing and uh, he was a more uh, habitually uh, like in the uh, habitual for the internet. So that's why it is the huge uh, growing after the COVID and during the COVID. Uh, near about this times uh, uh, entire the world 70 to 17 75 percent of people are accessing the internet. This is the huge difference between uh, Legacy media and uh, another way in the digital journalism, right. Uh, China, the USA and India ranked among the leading countries because of the uh, who's one the most uh, number one the populations. Again, 2 or 3 months ago the China, this this times India is the larger one, and the USA. Uh, three, three are the country whereas the more peoples are living the uh, uh, there, uh, there. So that's why like the China and America and India and huge populations living in in the then three states, like the three country. So that's why the more people are engaging and more people, like सीधी सी बात है जहाँ पे ज़्यादा लोग रहेंगे, where is the more people are living there, so that's why more accessing the internet. It is very simple and common.
This is the vast spread the digital media has created the corresponding rise in the digital consumptions of news, and every times the watching the news and what is the status of the COVID, what is the growing, which countries are the growing, which, which countries are the control today. This is the scenario, uh, that times the scenario of the COVID. Every peoples are engaging, every people's like the uh, connecting the internet and the talking the people. So that's why ki what is the current response and what is the current situations of the people. तो कुल मिला जुला करके ये डिफरेंसेस हुआ करता था and this has lead to proliferations of the news outlets, many of huge exclusively available the internet, which is a challenger challengeable the monopoly of the legacy news out, outlets. At that time was the many of newspapers was closed because of the COVID spread, and the COVID it is the touching of the people, so that's why they spread something like it, it may be you are like the positive of the COVID. So that's why it is the uh, close the newspapers. Only one things are the continuous growing of the internet through the digital media and digital journalism. It is the harassful and uh, it was the harassful that times, and continuously uh, 2 years are uh, like a world is like uh, closed and um, uh, peoples are uh, living in home and lone loneliness, a lot of things are going uh, was going that times. But uh, now uh, the scenario was the uh, more harass and uh, internet and digital journalism and growing up the these times and this era, right. TV news cost and impact of newspaper. क्या newspaper cost and impact newspaper क्या है? After decades of dominance by the print media, the first serious challenge for the newspaper industry came when the 24 hours news format TV became popular. The arrival of the cable of 1990, it changed the 57 ways audience of consume news. That time where I, where I was talking about like this, this same, same, same are things. The productions and delivery news becomes fast face and the audience out updates on the political developments and the criminal proceeding in the sessional case in facts famous O.J. Simpson murder case in US, seen as the becoming uh, 24 into 7 news format, sports, political, worldwide news, all our peoples was engaging like these kinds of people, where, where peoples, uh, uh, where the people, uh, where the peoples was, uh, uh, was the uh, no was interesting like this uh, uh, different different uh, topic and different different uh, uh, interest the people. So that's why engaging the some some are peoples was engaging like uh, newspaper, some are uh, some are the sports, some are the news events and uh, some entertainment, sports, political, worldwide. This is the uh, that that is the current scenario in the uh, end of the uh, uh, end of the uh, 19, uh, 1990, right. Delivering the bulletins and weekly interview based formats, the impact of 24 news and cycles was significant public life. The public figures started to save their messaging to fit this format. Also continue this time 24 24 hours continuous going the news channels and the breaking news channels. So that's why the people was more involving like the, the current scenario because of the what is what was the happening, क्या हुआ उस समय उसको देखने के। So peoples was watching the scenario and where was the happening, which place was happening. This is the bigger questions for that time. So that's why the people are engaging the newspapers and every times uh, breaking news as some of the continuous news are going uh, are uh, continuous moving uh, that time. So this is the differences. The American journalist Mike N. Koss described the trend as the earlier faster thesis name of the friend writer broadcasters Bruce Fleisher, which means that there is the direct correlations between the faster pace and which is the society public life operates and the media ability the report on the these event. And the print took the T- TV broadcasting well before the 24 hours news cycle became the popular. TV broadcasting de- uh, developed in the 1940 and the 1950 uh, in the USA, followed by the other countries in Europe. However, the news is still not robust. The broadcasting format did not cover the events in the comprehensively newspaper did. The first newscast uh, lasted about the 15 minutes and the repackaging news rather than the breaking it. The continuous जो माथर कह रहे हैं कि, कि, कि वो क्या होता था after 15 years the breaking the newspapers coming the continuously and and the uh, TV broadcast uh, and the uh, other producers as as the uh, giving the new packaging like the same cost. So this is the more saving the peoples and the more flavor of the people. So that's why it is the differences between the legacy media and the digital journalism. So that's why it is the huge differences that time and the uh, continuously slowing slowing is the gradually gradually in the moving on, right. And another way the crisis of uh, in the print media, what is the significance and what is the importance and why are the uh, losing the uh, and the crisis of the print media, why not is the continuous growing? Because of the, the first impact of popularity, then TV news, the print media was the leadership growth is starting dropping the absolute terms of news still adding the reader post arrival 24 into the 7 TV news. Because of the more and more reasons, because of the any legacy newspapers like the uh, print media, periodicals, papers, monthly magazines, yearly magazine, half yearly magazine are like the older news and like the 6 month years older, like the 1 years older magazine. And another way the monthly new, uh, magazines. Uh, apart from that you can uh, see it the like the one day uh, after the before the one day, yeah, yeah, right. And the 2 days uh, after newspapers you uh, uh, yeah, like you uh, open the newspapers and you read out, because of the, the, the came the televisions and the another way the platforms in the internet. Though currently uh, day by day and minute to minutes, like you uh, breaking news, you uh, like you found the breaking news. So that this is the bigger challenge changeable for the legacy media, because it is not possible, uh, it is the not possible कि uh, inter, uh, legacy media is the breaking the every moment and every time, and the this times are uh, that time was not possible because it is too much difficult, right. इस वजह से जाकर के क्या हुआ कि चीज़ें धीरे धीरे बदलनी शुरू हो गई। In the 2005 influentially media and Robert uh, Mercer claimed that the new one under the 30 who looked at the print classified advertisement just few years earlier, he had described the advertisement revenue stream newspapers are the river the gold of the gold, which was the followed the sometimes rivers dry up the in 2005. It means after the 2005 it is the more uh, uh, crucial and more uh, uh, like uh, important, uh, significant in the youth and the uh, uh, entire the world, because of the youth is the more connecting and more easily access to uh, through the uh, uh, television, like in the broadcast and the, uh, through the access the uh, new uh, mobile cell phone or the through the internet. It's a huge differences in the legacy and the uh, some uh, other aspects. So that's why the, the main reason is the crisis of the uh, print media, because of the print media is not uh, print media is not break the every 50 after her uh, every 15 minutes. So that's why it is the more challengeable of the print media and the uh, and, uh, and the half yearly and the uh, yearly magazines. It is the more challengeable. Apart from that, you can see the television and broadcast and the legacy uh, like digital journalism after 20 minutes and minute to minute. Currently the digital media in the after break the only minute to minute what is the happening like uh, current uh, like these situations. So it is the more faster and more uh, easier to digital journalism, apart from that the legacy journalism. So that's why it is the more uh, it is the main reasons of the crisis of the print media and the slowing of the print media and the uh, Customers and it may be the uh, audience are the losing or the breaking uh, uh, broke and the shifted the internet and the digital journalism. The, the several reasons it may be uh, uh, another way we can see the uh, um, uh, legacy journalism how to uh, crisis and one is the one way communication because of the आप जब से आप उसको पढ़ते हो उससे आप उसको संदेश नहीं भेज सकते, उस पर आप दोतरफा बातचीत आप नहीं कर सकते। Apart from that you can see the televisions, आप उसमें इंटरव्यू फॉर्म में बुला करके आप उससे संवाद कर सकते हो, उसको जवाब दे सकते हो। लेकिन लॉन्ग फॉर्मेट में और ऑब्स्टेकल प्रिंट साइकिल में नो न्यूज़ ब्रेक, या मैंने पहले ही बताया कि कोई न्यूज़ ब्रेक नहीं होगा। दूसरा वन वे कम्युनिकेशन, जो आप पढ़ रहे हो उसको समझ रहे हो लेकिन आप उसे संवाद नहीं कर सकते, this is the one way communication. Long format में उसको आप उसको देख कैसे पढ़ रहे हो। ऑब्स्टेकल द प्रिंट साइकिल, ये भी एक चैलेंज है। ये जो चैलेंजेस था इस वजह से Legacy Journalism में एक तरीके से यहाँ क्राइसिस हुई। ये दूसरा इम्प्रिसाइज द ऑडियंस टारगेटिंग, आप ऑडियंस को टारगेट नहीं कर सकते हो क्योंकि जो न्यूज़पेपर होगा आप स्पेसिफाइड नहीं कर सकते हो किसको भेजना, किस ग्रुप को टारगेट करना है। एक अनदर रीजन। सब्सक्रिप्शन की प्रॉब्लम थी, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट की थी, इंक्लूसिविटी की थी। डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट यानी कि अगर हर जगह आप न्यूज़पेपर जैसे सपोज करो कि अहमदाबाद का जो न्यूज़पेपर संदेश है इसे आपको अमेरिका भेजवाना है तो इसकी कॉस्ट कैस, आ, कितनी होगी और भेजोगे कैसे, तो जो आप भेजोगे तो फिर उसे खरीदेगा कौन। ये एक मोर इशू था जो कि डिजिटल में अगर आप देखोगे तो एकदम कहीं कोई इशू नहीं है, कुछ भी नहीं है, हर आदमी के पास एक्सेस है, हाँ कहीं से बैठ करके वो देख सकता है। इन जो मेजर वजह है जिसकी वजह से प्रिंट मीडिया ख़ास तौर से यहाँ पे चैलेंज, चैलेंज हुआ उसका। तो ये सब जो कारण है इसकी वजह से दिक्कतें हुई। The digital जो एज की अगर बात करें in the first decade of twenty century century की अगर हम बात करें तो social media is the blogging took the internet storm with like Facebook, Twitter and Blogger people. जो इसमें जो आया Digital Journalism में एक तरीके से फेसबुक आया, ट्विटर आया, तो इसमें एक, एक तरीके से चेंजेज आया। लेकिन अभी तत्काल में आप जो और जो ऐप एप्लीकेशंस आ गए उसमें भी काफ़ी हद तक चेंजेज आए हुए हैं। अरे मूव नहीं हो रहा है भाई ये पीपीटी, अरे पीपीटी मूव नहीं हो रही है सागर, मैं अब जाके हुई, बढ़ ही नहीं रही थी।
Modern journalism and digital age में क्या कि some countries the sense of media was the under the control of the government, the true stories never come to the light. जो खास तौर से जो ट्रू स्टोरी है वो लाइट में कम आ पाती थी। ब्लॉग्स एंड सोशल मीडिया के थ्रू आप आजकल देख रहे हैं कि काफ़ी सारी चीज़ें वो प्रकाश में आ रही हैं और सब देख पा रहे हैं। अगर आप देखें कि अगर मॉडर्न उसमें क्या था कि आप कवर करना बड़ा मुश्किल हो पाता था। In the for example in the IT consultant from the Abbottabad in Pakistan, Shoaib Akhtar, the first reported on the Twitter in the American raid to kill the terrorist Osama bin Laden, where the before and the mainstream media outlets digital or legacy got wind up the operation. इसमें जैसे कि एबटाबाद में जो पाकिस्तान में जो पकड़ा गया उसको किस तरीके से कवरेज दिया गया उसके through apart from the traditional competition journalist face the they are the now have the unusual rivalry due to the rise the social media and the digital platform. इस तरीके से चेंजेज आया। तो स्लोली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो अभी ए आई आई है उसमें is the making the presence feel the news space as well a case point of social boards are the beginning 65 influences news flow. तो जो चेंजेज आया खासतौर से मॉडर्न जर्नलिज्म में आया कि कहीं भी कुछ चीज़ जो हैपनिंग हो रही है उसको कवरेज के कहीं ना कहीं से कोई हर तरीके का आदमी जो पत्रकार है हर उसके पास गजेट्स और रिकॉर्ड करके कुछ ऑडियो करके उसमें वो भेज सकता है। तो जो मैं कह रहा था कि डिजिटल लिगेसी है उस तरीके से कैसे आगे बढ़ी, मतलब डिजिटल लिगेसी में आप जो देख पा रहे हैं कि हर तरीके से हर जगह सबके पास अगर फ़ोन है, मोबाइल है या गजेट्स है कोई भी, वह हर अपनी पत्रकारिता कर सकता है। डिजिटल जो जर्नलिज्म में इसके ये फ़ायदे, डिजिटल एज में ये फ़ायदे हैं कि क्योंकि ज़रूरत नहीं कि कोई स्पेसिफाइड वहाँ पे रिपोर्टर्स होना चाहिए, वह पत्रकारिता वही करेगा, कोई भी इसमें चीज़ें कर सकता है। स्ट्रेंथ ऑफ Legacy मीडिया क्या है कि how is the social media connected to legacy media, कैसे जो सोशल मीडिया Legacy मीडिया से कनेक्टेड है। Is the legacy media is the falling prey the chaotic the information overload the social media, किस तरीके से उसमें सोशल मीडिया अपने को करता, how you can distinguish between the reliable fact based news information being circulated on the social media. There are the several such questions which the linger in our minds about the continued uh, relevance of the legacy media. Let us address them below. The trust, पहला क्या है कि ट्रस्ट आपको डेवलप करना पड़ेगा Legacy मीडिया के लिए, टेलीविज़न रेडियो की तरह। सेफ्टी एंड कंफर्ट होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशंस उसका होना चाहिए। ये भी है कि Legacy मीडिया में उसमें ट्रस्टी वर्दीशिप की जो भावना है वो काफ़ी हद तक जो है कम है। इसमें सच है नहीं है, क्या स्प्रेड करने के लिए दिखाया गया है, कि वायरल करने के लिए दिखाया गया है, तो उसमें एक ट्रस्टशिप जब तक आप डेवलप नहीं करेंगे तब तक ये प्रॉब्लमेटिक बनी रहेगी।
उसमें दूसरा कि इन अनदर वे आप देखोगे किस तरीके से बैलेंस करोगे Digital Journalism को without letting the ethics of journalism, क्योंकि अपने एथिक्स को जर्नलिज्म को जब फॉलो अप करोगे तभी जाकर उसे आप बैलेंस कर पाओगे, अपने ओल्ड टाइम को आप डेवलप कर पाओगे। The truth of the however may lie somewhere the between the two positions, the cost of the holding and the legacy media is the rising as well as the establishing fact digital media is the less cost of intensive. Many traditional business 67% therefore the beating high digital media. Thus the digital media despite having the lower input in the comparisons, legacy media becomes a vital, uh, viable and options only big compromise with the, uh, leverage in the modern teach and the marketing to target the right audience as well as the advertise the message. किस तरीके से आपको ऑडियंस को क्लिक करना है, कहाँ ऑडियंस को क्लिक करना है, किस तरीके से चीज़ों को एडवर्टाइज करना है, कैसे अपने आप को बैलेंस करना है, एथिक्स को फॉलो करके एक आ, आप आगे ऐसे बढ़ सकते हैं। तो इन सब सारी चीज़ों को देख करके बढ़ा सकता है। अगर हम देखें कि the internet as the democratise news, internet क्या करता है कि आपको डेमोक्रेटाइज करता है, ठीक है, जितना उसको एक तरीके से उसकी कैसे बढ़ेगी, क्योंकि जब वह डेमोक्रेटाइज नहीं करेगा तो बढ़ेगा नहीं। With the has the made the news fluid malleable the medium here the principles producing news have been compromise, उससे कोई लेना देना नहीं है, कंप्रोमाइज्ड है वो फेक है क्या है, कोई जितना उसको आप शेयर होगा, जो भी कुछ हुकअप उसे मिलेगा उस तरीके से वह आगे बढ़ता जाएगा। The checks and balance for the hallmark legacy media कौन कर रहा है, क्या उसकी फैक्ट्स है, क्या सारी चीज़ें हैं। जैसे कि व्हाट्सअप मीडिया है, वो एक व्हाट्सअप भी मीडिया काम कर रही है, सोशल मीडिया प्रॉब्लम उसमें कुछ भी शेयर हो, हो जाता है, लोग उसको फेथ मान लेते हैं। कई तरीके की ऐसी घटनाएँ होती हैं, जैसे कि अभी एक घटना घटी थी नूपुर शर्मा के केस में कि एक उन्होंने कोई स्टेटमेंट दिया, उसको लेकर के वायरल की गई और तमाम तरीके उनको थ्रेट की धमकियाँ मिलने लगी। ये सब खामियों को दूर करके एक बेहतर विकल्प के इनमें ट्रस्टीशिप के आधार पर या कह लीजिए कि ट्रस्ट डेवलप करके आगे बढ़ सकते हैं। Legacy media change over the years suit the needs of the modern age and the read the human focusing the mindset and change the mindset, breaking news को भी उन्होंने कितना बदला है। इन सब सारी चीज़ों को अगर मिला करके आप देखो तो किस तरीके से जो चेंजेज आए हैं, लेकिन उसमें एक ये कि सत्यता की कमी है, तो सत्यता को किस तरीके से डेवलप करके ऑडियंस को दिखाया जाए और आगे बढ़, तब जा करके आप उसमें बेहतर तरीके से एज ए Legacy Media की तरह भी ये हो सकता है, इसकी संभावना है। लेकिन इसमें सबसे ज़रूरी है कि सत्यता, ट्रूथफुलनेस की जो बात आती है, ट्रस्टी की बात आती है, विश्वास की जो बात आती है, इसको देखने की आवश्यकता है। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे मैंने कुछ आपके लिए प्रश्न दिए हैं जो फोर क्वेश्चंस हैं, इसको आप पढ़िए और इसको खुद से लिखने के लिए और ख़ुद से अपने आप को बोलने के लिए तैयार करिए। आशा करता हूँ कि यह जो Legacy Journalism है और Legacy Media के बारे में मैंने आपसे चर्चा की कुछ मुद्दे पे, तो आपको बेहतर तरीके से समझ आया होगा और आप इस पर अभ्यास करेंगे तो निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। और आगे पुनः हम यूनिट नंबर फाइव के साथ आपसे मिलकर मिलेंगे और दूसरे यूनिट पे हम आपसे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
स्वाध्यायः परमं तपः।